गाइस अगर आप PTM यूज़ कर रहे हैं, Google पे यूज़ कर रहे हैं या फोन पे यूज़ कर रहे हैं या कोई सा भी अधर UPI एप्लिकेशन यूज़ कर रहे हैं तो आपके लिए सावधान होने की इस टैम सुचेशन आच चुकी है सावधान इसलिए आज के टाइम पे एक ऐसा फ्रोड एक बिल्कुल लेटेस्ट ऐसा फ्रोड आ चुका है आप चाहे जितने ही समझदार क्यों न हो जाए आपके साथ भी 100% फ्रोड हो सकता है आप अपने आपको जितना स्मार्ट बना ले या जितना ही एडवांस बना ले तो आपके साथ 100% यह फ्रोड होगा और गुरेंटिड है क्योंकि एक ऐसा नया तरीके का फ्रोड आया है जिसमें हर एक बंदा simply और असानी से फस रहा है अब यह fraud क्या है सबसे पहले हम यह जाने लेते हैं आपके पास कोई भी fraudी बंदा आएगा कुछ भी मतलब आपसे purchase करेगा या आपको जो payment करने होगी वो आपको करेगा और आपको कहेगा कि मैं digital payment करूँगा पेटियम के माध्यम से करूँगा तो आप कहोगे कोई दिक्कत नहीं तो आप उसे simply अपने information दोगे तो वो आपको pay कर देगा मतलब जो भी amount होगा तो आपको pay करके आपको mobile पे live दिखा देगा कि मैंने payment कर दी है तो आपके पास SMS आया नहीं या आपके पास ना mail आया है तो आप कहोगे मेरे पास अभी SMS नहीं आया ना notification आयी है तो वो कहेगा हो सकता है net problem हो या कोई issue हो तो आप कहोगे कोई दिक्कत नहीं हो सकता है मतलब यह भी possibility है जिस विए से मेरे पास message नहीं आया information नहीं आई कि payment आ गई है साथ हो चुके हैं तो यह fraud आपके साथ ना हो और यह fraud हो कैसे रहा है यह पूरी जानकारी में अब आपको बताता हूँ आपने पहले fraud जान लिया कि क्या है fraud कैसे हो रहा है अब यह fraud कैसे किया जा रहा है अब आपको मैं वोबदायता हूँ एक application आई है जो जिसका नाम है Spoof Paytium ठीक है यह एक application है आपको easily Google पे easily मिल जाएगी available है Paytium और sorry आपको यह Google Play Store पे नहीं available होगी क्योंकि यह banned application है मतलब यह illegal application है जिससे बिल्कुल गल्थ काम ही होते हैं तो आपको मैं इसके बारे में बतायता हूँ इसके अंदर simply क्या करता है fraudy person आपको screen पे दिख रहा होगा simply क्या करेगा आप से क्या मांगेगा information जब उसको जोन से भी किसी को payment करने होगी आप से कहेगा वो QR code scan नहीं करेगा वो आपको कहा होगा mobile number दे दो ठीक है mobile number दे दिया वो कहेगा नाम दे दो सामने लगा एगा नाम भी लेले ठीक है नाम लिख दिया उसने अब उसको क्या पता जो दुकांदार है जिसको payment लेनी है उसको क्या पता है भाई क्यों मांग रहा है वो नाम भी लिख देता उसको payment लिखेगा और यहां पर थोड़ी आपको information देखनों को मिल रही होगी, transaction ID हो गई, wallet amount हो गया, यह चोटी-चोटी time, date, हर एक चीद इसके अंदर perfectly easily आजाता है, add हो जाता है, उसके बाद कर देगा submit, करता ही आपके सामने पूरा आजागा, जैसे Paytm के अंदर आता है, payment का page आता है, कि मैंने pay क कारेगा, कोई भी इसे fraud नहीं कह सकता, मतलब सामने आरा बंदा यह नहीं सो सकता, कि यह fraud भी हो सकता, ऐसा भी fraud होगा, तो यह ऐसे fraud हो रहा है, इस application की मदद से, अब आपको मैं तीन tips दूँगा, जिससे आप काफी easily इस fraud से बच सकते हैं, अगर आपको यह तीन tips आपने follow कर लिए अपनी life वे, तो आपके साथ 100% कभी भी यह fraud नहीं हो सकता, तो सबसे पहली tip जो है, सामने वाले person को, जब भी आप, कोई भी fraud हो चाहिए, नोर्मल परसन भी क्यों ना हो, ठीक है, आपसे अगर वो कहता है, कि मैं को payment करनी है, पेटियम के माध्यम से, तो आपके अश् तो दूसरा option है mobile number, ठीक है, याद रखे, mobile number आप जो दे रहे हो, mobile number ही देना है, mobile number वो कहेगा कि नाम बता दो, इसका, नाम बिल्कुल नहीं बताना, साफ समझो, वो सियाना बन रहा है और आपके साथ fraud करेगा, नाम बिल्कुल भी नहीं बताना, सिर्फ mobile number बताना है, और ना नाम आया, किस नाम से payment आप करोगा, मतलब किस ना, वो जो अपने number डाला है, जो मेरे number डाला है, वो नाम क्या आया है, वहाँ पे नाम आता है, इस नाम से registered है, ये number, ठीक है, वो नहीं बता रहा, तो इसका मतलब fraud है, तो उससे आप payment बिल्कुल भी मत लेना, ठीक है, ये च नाम भी दे दिया, गलती से मतलब नाम पूछा, नाम भी दे दिया, ठीक है, वो आपको दिखाता है, कि मैंने payment कर दी है, तो आप एक बार ही, चाहे आपका register मोईल नमबर हो, चाहे आपके किसी family relative का number हो, उससे एक बार ही confirm कर लो, phone करके या अपने मोईल पर चेक कर लो, कि आपके message आया है, message नहीं आया, email आया, email नहीं आया, तो अपने Paytm application में एक बार ही history में चेक कर लो, कि उसके अंदर payment आया है, यह नहीं, क्योंकि application के अंदर, history के अंदर, तो उसी तुरान, मतब तुरंत application के आ जाता है, कि यह payment आपको receive होई है, या यह payment आपने दी है किसी को तुरंत आयता है, तो आप ज़रूर एक बारी यह चीज ज़रूर देखे, जिसका भी mobile number registered है, उस mobile के उपर जूर चेक कर ले, notification हो गई, email हो गई, या उस application के अंदर जाके ज़रूर देखे एक बारी, तभी आप उस thumbnail person के उपर trust करे कि हाँ payment आ गई है, ठीक है, अगर नहीं आ आपको, क्योंकि वो अपनी पूरी हिस्टरी नहीं बतारी कि क्या करूँ, उसने thumbnail दिखा दिया है, तो उसको काओ भाई तु एक बारी पेटियम दिखा दे अपना, मतलब पेटियम से तुने payment करिया ना, तो पेटियम दिखा दे अपना application, खोल के बार दिखा के history दिखा दे हिस्टरी के अंदा है, अगर मेरा नाम, मतलब जो अपने number दिया है, उसके उपर payment हो गई है, तो ठीक है, नहीं हुई, तो इसका अंदा फ्रोड है, अगर वो दिखा देता है, तो इसका मतलब confirm है कि वो सही बंदा है, अगर वो नहीं दिखाता है, तो तो उसको पकड़ लो और साइड में ले लो, वो चाहिए जैसा मर्जी स्याना हो, उसकी स्यानपती पूरी निकल गई है, साफ समझ आ गए आपको, क्योंकि वो अपनी पूरी हिस्टरी नहीं बता रहा कि आपको payment करी है, तो हिस्टरी के अंदर तो आनाई चाहिए 100%, ठीक है यह तीन टिप्स थी, तो इस वीडियो को करें, लाइक, जदे जदे शेयर करें, और मेरा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले, थैंक यू,